पिछले वीडियो में हमने देखा था कि जो सोफी के फादर होते हैं, वो उसे कहते हैं कि तुम अपने लिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स खड़ी कर लोगी अगर तुम ऐसे ही झूठ बोलते रही तो। और तुम्हारा भाई जॉब भी तुम्हारी इन फालतू स्टोरीज पे बिलीव नहीं करता है, वो बस दिखाता है कि वो तुम पे बिलीव कर रहा है क्योंकि तुम उसकी छोटी बहन हो। चलो अब आगे बढ़ते हैं। जियोफ के रूम में एक टेबल लैंप होता है जो कि एम्बर ग्लो कर रहा था। एम्बर ग्लो का मतलब गोल्डन ऑरेंज या फिर गोल्डन ब्राउन समझ सकते हो। मतलब कि जियोफ के रूम में एक टेबल लैंप था जो कि वॉल के ऊपर ग्लो मार रहा था गोल्डन ब्राउन करके, और वहीं पर बगल में यूनाइटेड फ़र्स्ट टीम स्क्वाड का पोस्टर लगा हुआ था। ये एक बहुत ही फ़ेमस फुटबॉल टीम था और उस पोस्टर के नीचे बहुत सारे कलर्ड फोटोग्राफ भी चिपके हुए थे, जिनमें से तीन फोटोग्राफ डैनी केसी के थे। ऑब्वियसली तुम लोग भूले तो नहीं हो ना कि डैनी केसी कौन है। बहुत ही ज़्यादा फ़ेमस यंग फुटबॉलर है उनके कंट्री के। फिर सोफी जियोफ के पास जाके कहती है कि अब मैं जो तुम्हें बात बताने वाली हूँ ना, ये तुम किसी से भी मत शेयर करना, इवन पापा से भी शेयर मत करना। चलो मुझे अभी प्रॉमिस करो। तो जियोफ कहते हैं कि बताने के लिए बचा क्या है, जिसपे सोफी कहती है कि पहले तुम प्रॉमिस करो वरना डैड मेरा मर्डर कर देंगे। तो फिर जियोफ कहता है पहली बात तो वो तुम्हारे बात को सच मानने ही नहीं वाले, तो तुम्हारा मर्डर क्यों करेंगे। जिसपे सोफी कहती है प्लीज़ जियोफ पहले कसम तो खाओ। जिसपे जियोफ कहता है कि हे भगवान सोफी तुम अभी भी स्कूल में हो, किसी तुमसे क्यों बात करेगा, उसके आगे पीछे तो बहुत सारी लड़कियाँ मंडराती होगी ना, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा फ़ेमस है। जिसपे सोफी कहती है कि नहीं नहीं उसके आगे पीछे कोई भी लड़कियाँ नहीं घूमती। जिसपे जियोफ टॉन्ट मारते हुए कहता है कि अच्छा तुम्हें कैसे पता। तो फिर सोफी कहती है कि अरे उसने ही मुझे बताया था। जिसपे जियोफ कहते हैं अरे वो इतना फ़ेमस फुटबॉलर है, वो किसी भी लड़की से ऐसी बात नहीं करने लगेंगे, तो फिर वो तुमसे आके बात क्यों करेंगे। तो सोफी कहती है हाँ उसने मुझे बताया था, लेकिन वो ऐसा नहीं है जैसा हम लोग सोचते हैं, वो बहुत ही डिफरेंट है और इवन वो बहुत ही ज्यादा शांत है, बहुत ही क्वाइट लड़के हैं, वो ज्यादा बात भी नहीं करते हैं। जिसपे जियोफ कहते हैं अच्छा वो इतना शांत है फिर भी तुमसे आके बात करने लगा, मतलब कि अगर वो शांत इंसान है तो वो तुम जैसी लड़की से आके कैसे बात करने लगा। जिसपे सोफी कहती है ऐसा नहीं है, मैं ही पहले जाके बात करी थी, मैंने पूछा था कि एक्सक्यूज मी क्या आप डैनी कैसी हैं। जिसपे डैनी कैसी कहते हैं कि हाँ मैं ही हूँ। और फिर सोफी कहती है कि मैं उनके आवाज से ही उन्हें पहचान गई क्योंकि उनका आवाज वैसा ही था जैसा हमने उनके इंटरव्यू पे देखा था, मतलब कि जिस वॉइस में वो इंटरव्यू में बात करते थे वैसे ही वॉइस में उन्होंने मुझसे भी बात की। जिसके बाद सोफी कहती है कि मैंने उनसे ऑटोग्राफ भी मांगा अपने छोटे भाई डेरिक के लिए, बट उस वक्त हम दोनों के पास पेन और पेपर नहीं था, तो इसलिए वो मुझसे थोड़ी देर बातें करते हैं रोएस के दुकान के सामने खड़े होकर। एंड हमें यहाँ पे पता चलता है कि जो रोएस है ना वो एक क्लोथिंग ब्रांड है। हालाँकि मैंने गूगल में सर्च करा तो मुझे रोएस चॉकलेट ब्रांड दिखा था। फिर सोफी कहती है कि वो बहुत ही ज्यादा लोनली लग रहे थे, मतलब बहुत ही ज्यादा सैड टाइप के लग रहे थे। जिसके बाद सोफी कहती है कि हाँ वैसे भी ये बहुत ही ज्यादा लंबा सफर है क्योंकि वो वेस्ट ऑफ आयरलैंड से यहाँ तक आए थे, मतलब कि उनके होम टाउन आए थे। सोफी ये भी कहती है कि उन्होंने जाते जाते तक ये भी कहा कि अगर मैं उनसे नेक्स्ट वीक मिलती हूँ तो वो मुझे ऑटोग्राफ जरूर देंगे। जिसपे सोफी कहती है कि हाँ मैं जरूर आऊंगी। जिसपे जियोफ कहता है अच्छा तो तुम्हें लगता है कि वो नेक्स्ट वीक वापस से तुमसे मिलने यहाँ पे आएगा। जिसपे सोफी कहती है तुम मुझ पे विश्वास करते हो या फिर नहीं करते हो जियोफ। तभी जियोफ अपना जैकेट उठाता है जो कि चेयर पे रखा होता है, और वो जो जैकेट होता है ना वो साइनी तो होता है लेकिन सेपलेस होता है, मतलब कि अच्छे से नहीं रखा होता है। जिसके बाद सोफी सोचने लगती है कि अगर उसका जो बड़ा भाई है जियोफ है, अगर वो अपने अपीयरेंस पे ध्यान दे, अपने क्लोथ्स के ऊपर ध्यान दे तो वो बहुत ही अच्छा दिख सकता है, क्योंकि वो लंबा है, मतलब टॉल है, स्ट्रॉन्ग है, उसके डार्क फेस है, हालांकि वो बहुत ही ज्यादा हैंडसम दिखता है, मतलब समझ रहे हो ब्राउन मुंडे है, इसलिए अगर वो अपने कपड़ों पे ध्यान देगा ना तो वो बहुत ही ज्यादा अच्छा दिख सकता है।
इतना सब कुछ सोफी सोच ही रही होती है कि जियोफ रिप्लाई करता है कि विश्वास का तो नहीं पता, लेकिन तुमने मुझे जो स्टोरी बताई है ना, ये बहुत ही अजीब चीज़ है जो मैंने अपने लाइफ में सुनी है, बहुत ही अजीब स्टोरी है जो मैंने अपने लाइफ में सुनी है। और यहाँ पे ये वाला सीन खत्म हो जाता है। फिर अगला सीन शुरू होता है सैटरडे को सोफी की जो पूरी फैमिली है ना, वो लंबी यात्रा करके जाते हैं यूनाइटेड का मैच देखने के लिए। सोफी और उनके फादर और उसका जो छोटा भाई डेरिक होता है ना, सभी एकदम गोल के पास वाले सीट में बैठे रहते हैं। जो गोल पोस्ट नहीं होता है, मुझे नहीं पता उसे एग्जैक्टली क्या बोलते हैं, बट उसके पीछे वाले सीट में, मैं तुम्हें स्क्रीन पे दिखा दूंगा। एंड जियोफ जो होता है ना, वो हमेशा की तरह पीछे वाले बेंच में अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ होता है। और उस मैच में जो यूनाइटेड की टीम होती है ना, वो टू जीरो से जीत जाती है। और जो सेकंड वाला गोल था ना, वो डैनी केसी नहीं मारा था। जिसके बाद हमें पता चलता है कि जो केसी है ना, वो बहुत ही ज्यादा इनोसेंट से दिखते हैं और वो एक आयरिश जीनियस है। वो कॉर्नर ऑफ पेनल्टी एरिया से होकर दो बड़े बड़े डिफेंडर्स के बीच से बॉल को लाते हैं। और जब डैनी केसी ऐसा कर रहे थे ना, तो जो सोफी के फादर होते हैं वो चिल्ला रहे थे स्टेडियम से कि डैनी केसी पास करो, पास करो, बॉल को पास करो। लेकिन फिर भी डैनी केसी बॉल को पास नहीं करता है और बहुत ही दूर से, मतलब डर्जन ऑफ यार्ड दूर से वो गोल मारता है और जो गोलकीपर होता है ना, वो भी बॉल को नहीं रोक पाता है और सेकंड गोल हो जाता है। ओए बल्ले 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 से ही एकदम प्राउड वाली फीलिंग सोफी की थी। वो बहुत ज्यादा प्राउड फील कर रही थी इस मोमेंट पे। और जो जियोफ होता है ना, वो भी बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। और फिर जब वो लोग बस से वापस अपने घर जाने लगते हैं, तब वहां पे एक इंसान कहता है कि I wish कि डैनी केसी काश इंग्लिश मैन होते। और फिर जब वो लोग घर पहुंचते हैं तो डेरिक अपनी मम्मी से कहते हैं कि लगता है इस बार आयरलैंड ही वर्ल्ड कप जीतेगी। और सोफी के जो फादर होते हैं ना, वो यूनाइटेड की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए पब में चले जाते हैं। अबे फॉरेन में लोग ऐसे सेलिब्रेट करने के लिए पब वब में चले जाते हैं क्या? मैं भी प्लान करता हूँ थोड़ा। अरे मम्मी मम्मी चप्पल चप्पल से मत मारो, क्यों मार रहे हो? अरे पब का मतलब पप्पी लेने का बात कर रहे थे। अरे लड़की को पप्पी नहीं देने का बात कर रहा हूँ, पप्पी मतलब डॉगी, डॉगी का बच्चा। हाँ ठीक है, बात बात पे चप्पल निकाल लेती हो। फिर अगले सीन में हमें पता चलता है कि जो सोफी है ना, वो जैंसी से अगले दिन मिलती है। जैंसी सोफी को कहती है, अरे मैंने क्या सुना है, तुम लास्ट वीक से क्या कह रही हो? जिसपे सोफी कहती है किस बारे में? जिसपे जैंसी कहती है कि जियोफ ने फ्रैंक को बताया कि तुम डैनी केसी से मिली हो। फ्रैंक जो है ना, वो जैंसी का बड़ा भाई है। तो जियोफ ने फ्रैंक को बताया और फ्रैंक ने अपनी छोटी बहन जैंसी को बता दिया। जिसपे सोफी शॉक्ड हो जाती है और कहती है ओह उस बारे में। ये सुनकर जैंसी को लगता है कि जरूर ये लड़की मुझसे कुछ छुपा रही है। जैंसी ऐसा सोच ही रही होती है कि सोफी कहती है कि हाँ मैं उससे मिली थी। जिसपे जैंसी कहती है नहीं मुझे नहीं लगता कि तुम मुझसे कभी मिली होगी। जिसके बाद जो सोफी होती है ना, वो ग्राउंड की तरफ देखते देखते सोचती है कि ये तो जियोफ थिंग थी, ये जैंसी थिंग नहीं थी। ये जो बात थी ये बस मेरे और जियोफ के बीच रहनी चाहिए थी। आखिर क्यों जियोफ ने जैंसी को बताया, मतलब जैंसी के बड़े भाई को बताया? ये तो मेरे और मेरे बड़े भाई जियोफ के बीच की एक सीक्रेट थी ना। It wasn't a Jancy kind of thing at all. ये जैंसी को बिल्कुल भी नहीं पता होना चाहिए था। और ये जो जैंसी है ना, ये अब ये बात को पूरे नेबरहुड में फैला देगी, आसपास के सारे लोगों को फैला देगी और ये बात सबको पता चल जाएगा। और वो ये भी सोचती है कि जियोफ को सीक्रेट्स बताना बेकार है, मैं जैसा उसके बारे में सोचती थी वो बिल्कुल भी वैसा नहीं है, वो सीक्रेट्स को सीक्रेट्स की तरह नहीं रखता। और फिर सोफी जैंसी से कहती है कि ये बात एक सीक्रेट है और इसे सीक्रेट ही रहने दो। जिसपे जैंसी कहती है कि हाँ मैं ये बात किसी से भी शेयर नहीं करने वाली है, तो तुम्हें पता ही है ना।
उसके बाद सोफी कहती है कि मैं नहीं चाहती थी कि ये बात किसी को भी पता चले, क्योंकि अगर ये बात फैलती है तो फैलते फैलते मेरे पापा को भी पता चल जाएगा और मेरे पापा एकदम बुढ़ऊ टाइप का लड़ाई शुरू कर देंगे। रो का मतलब लड़ाई करना होता है। जिसपे जैंसी कहती है अ रो मतलब लड़ाई? मुझे तो लगता था कि तुम लोग सभी सुख चैन शांति से रहते हो। क्लब्ड का मतलब शांति समझ सकते हो एक तरह से। ये बात सुनकर सोफी को ये पता चल जाता है कि जैंसी को पूरी बात नहीं पता है। ये नहीं पता है कि डैनी केसी मुझसे दोबारा मिलने वाला है, क्योंकि अगर जैंसी को ये बात पता होता तो उसे पता चल जाता कि आखिर मेरे घर में लड़ाई क्यों होती। क्योंकि अगर सोफी के फादर को पता चल जाता कि डैनी केसी और उसकी बेटी ने मिलने का प्लान बनाया है तो इस बात पर लड़ाई शुरू हो जाती। तो इस बात से सोफी काफी रिलैक्स फील होती है कि जियोफ ने पूरी बात नहीं बताई है, और वो ये भी सोचती है कि कम से कम जियोफ ने उसके ऊपर थोड़ा तो भरोसा करा, उसने पूरी बात तो नहीं बताई। और सोफी ये भी सोचती है कि लगता है फाइनली जियोफ ने मेरे ऊपर थोड़ा सा तो भरोसा कर लिया है। फिर सोफी जैंसी को शॉर्ट में स्टोरी बताती है और मतलब आधा ही चीज बताती है, बोलती है कि हाँ मैं डैनी केसी से मिली थी, मैंने उनसे ऑटोग्राफ मांगा बट हमारे पास पेन नहीं था तो उसने ऑटोग्राफ नहीं दिया। उसके बाद एकदम से सोफी जैंसी से पूछती है कि जियोफ ने तुम्हारे भाई को कितना बताया, जिसपे जैंसी कहती है जीसस, खास मैं भी वहां पर होती जब डैनी केसी से तुम मिल रही थी। जिसपे सोफी कहती है ऑफ कोर्स, लेकिन मेरे पापा तो इस पर बिल्कुल बिलीव नहीं करते। और जैंसी तुम्हें तो पता ही है मेरे डैड कितना परेशानी खड़े कर देने वाले इंसान है, तो इसलिए जैंसी मैं चाहती हूँ कि ये बात तुम पूरे सोसाइटी में जाके मत फैलाओ, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो लोग मेरे घर के सामने आके खड़े हो जाएंगे। और मेरे डैड ने मुझसे मजाक में ऐसा भी कह दिया है कि वो मेरा मर्डर करने वाले हैं और इस चीज से हमारे घर में लड़ाई भी शुरू हो जाएगी। और तुम्हें तो पता ही है जब हमारे घर में लड़ाई होता है तो हमारी मम्मी कैसे होने लगती है, मतलब कि सोफी की मम्मी। जिसपे जैंसी कहती है कि अरे तुम मुझ पर ट्रस्ट कर सकती हो सोफी, और इस बारे में तुम भी जानती हो सोफी, मैं किसी से कुछ भी नहीं कहने वाली। यही सीन में जो सोफी होती है ना वो अंधेरा होने के बाद कैनाल के साइड में चल रही होती है। कैनाल का मतलब बेसिकली जो शहर होता है ना, शहर के बीच में एक लेक बना दिया जाता है जिससे जो शिप होती है ना वो ट्रांसपोर्ट कर सके सामान को एक जगह से दूसरी जगह। फॉर एग्जाम्पल एक ओशियन है और ओशियन के बीच में एक बहुत ही बड़ा सा लैंडमास आ गया। अब पूरे लैंडमास को चक्कर काट के शिप जाएगा तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, तो उस लैंडमास के बीच से एक पतला सा रास्ता निकाल दिया जाता है जिससे शिप जिससे शिप सीधा रास्ते से ट्रांसपोर्ट कर सके, जिससे शिप इजिली इस पार से उस पार जा सके। बस एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो सोफी के शहर में भी एक कैनाल था और सोफी कैनाल के साइड में चल रही होती है और कैनाल के साइड में बहुत सारे पेड़ लगे हुए होते हैं, शेल्टर्ड पाथ होता है। और जब वो चल रही होती है ना तो वहीं पे एक वाफ था जिसके बगल में लैंप लगा हुआ था जिससे वहां पे थोड़ी सी लाइट आ रही थी। वाफ का मतलब एक ऐसा जगह जहां पे शिप्स आके रुकती है, बेसिकली शिप्स का प्लेटफॉर्म समझ लो। और वो जो प्लेटफॉर्म होता है ना वो वुड और स्टोन का बना हुआ रहता है। बेसिकली शिप्स को यहाँ पे आके लोड और अनलोड करते हैं। और इस वक्त जब सोफी चल रही है तो उस वक्त जो सिटी का साउंड है ना, जो सिटी में साउंड होता है चाय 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 ट्रैफिक का साउंड होता है, वो धीरे धीरे बहुत कम होते जा रहा था। मतलब जैसे जैसे सोफी चल रही थी ना वैसे ही जो साउंड था वो मफल्ड मतलब कम होते जा रहा था। इससे हमें ये पता चलता है कि जो सोफी है ना वो कैनाल के साइड में चलते चलते काफी दूर आ चुकी थी। फिर सोफी ये भी बताती है कि जब वो छोटी थी ना तो वहां पर आकर वो खेला करती थी और वहीं पर कैनाल के बगल में एक लोनली ट्री के नीचे एक सिटिंग एरिया था, मतलब कि एक सिटिंग बेंच था, जहाँ पर कभी-कभी लैला मजनू आके बैठा करते थे, मतलब लवर्स आके बैठा करते थे। <laughs> अपनी ऐसी लाइफ का। और बेसिकली वो एक एल्म का ट्री था। एल्म का ट्री कैसा दिखता है तो मैं स्क्रीन पे दिख गया होगा। और फिर सोफी वहीं पर आकर बैठ कर डैनी केसी का वेट करने लगती है। और सोफी को ये लगता है ना कि ये एक परफेक्ट प्लेस है जब वो डैनी केसी से मिल सकती है, मतलब कि जहां वो डैनी केसी से मिल सकती है। और वो ये भी सोचती है कि यहाँ पे ज्यादा लोग भी नहीं होते हैं जो हमें ऑब्जर्व करेंगे, और उसे लगता है कि डैनी केसी इस प्लेस के लिए तो जरूर अप्रूव कर देंगे उससे मिलने के लिए, मतलब कि वहां पर सोफी से मिलने डैनी केसी आ जाएंगे। सोफी वहीं पर बैठे बैठे इमेजिन करती है कि जो डैनी केसी है ना वो शैडोज से निकलकर कहीं दूर से उनके पास आ रहे हैं, कैनाल के एकदम साइड से। वो इमेजिन कर रही होती है कि जैसे ही डैनी केसी उसके पास आएंगे तो वो कैसे एक्साइटमेंट से उछलेगी, मतलब जो भी रिएक्ट करेगी। और जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है तो उसे भी कहीं ना कहीं लगने लगता है कि डैनी केसी अब नहीं आने वाले हैं, और ये जो आइडिया था ना ये उसके एक्साइटमेंट को बैलेंस करने लगता है, मतलब कि वो कहीं ना कहीं अब न्यूट्रल सी फील करने लगती है। अब उसे लगने लगता है कि मैं यहाँ पे बैठकर डैनी केसी का तो वेट कर रही हूँ, बट अब ये चीज मुझे बहुत ज्यादा परेशान करने लगी है कि क्या वो आएगा, और ये चीज उन्हें अंदर से बहुत ज्यादा तंग कर रही थी। और अब डैनी केसी का यहाँ पर कोई भी साइन नहीं है। फिर उसे याद आता है कि जियोफ ने, मतलब उसके बड़े भाई ने कहा था कि डैनी केसी उससे मिलने नहीं आने वाला है, और उसे ये भी लगता है कि अब उस पर कोई भी यकीन नहीं करने वाला जिंदगी भर, और अब मैं अपने फैमिली वालों से क्या कहूंगी अगर वो नहीं आया तो लोग मुझे झूठा साबित कर देंगे, मतलब मेरे फैमिली वाले। लेकिन फिर सोफी कहती है कि कोई बात नहीं, लोगों को पता चले या ना चले, बट मुझे पता है, हमें पता है, मुझे और डैनी केसी को पता है कि हम दोनों एक दूसरे से मिले हैं। और वो ये भी सोचती है कि मैं कुछ नहीं कर सकती, हम कुछ नहीं कर सकते कि लोग किस चीज के ऊपर बिलीव करते हैं और किस चीज के ऊपर बिलीव नहीं करते हैं, ये उनकी चॉइस है। ऑब्वियसली मैं हर किसी को प्रूव नहीं कर सकती, बट यही चीज मुझे बहुत ज्यादा डिसअपॉइंट भी करती है कि मैं अब कभी भी उन्हें प्रूव नहीं कर पाऊंगी कि मैं सही थी और वो गलत थे। और अब वो ये भी सोचने लगती है कि मैं समझ गई हूँ कि अब मुझे फ्यूचर में कैसे इस बर्डन को कैरी करके जीना पड़ेगा, क्योंकि मेरे फैमिली वाले तो अब मुझे झूठी झूठी बोलने वाले हैं, मतलब अब कोई भी मेरे ऊपर बिलीव नहीं करने वाला है, लोग जो है ना वो मुझ पे अब डाउट करेंगे, लेकिन मुझे खुद को संभालना पड़ेगा क्योंकि मुझे तो पता है ना कि ये सब कैसे हुआ था, हम कैसे मिले थे। अब वो सोचने लगती है कि वो कैसे घर जाएगी और वो जियोफ को बोलेगी कि डैनी केसी उससे मिलने नहीं आया था, और फिर एकदम से जियोफ अपनी रूम की तरफ जाएगा और जोर से दरवाजा बंद करेगा गुस्सा होकर। बट फिर भी हम, मतलब मैं और डैनी केसी जानते हैं कि हमारी मीटिंग कैसे हुई थी, बट फिर भी इस चीज को प्रूफ ना कर पाना ये बहुत ही ज्यादा डिसअपॉइंटिंग चीज है एक तरह से कह सकते हो। और वो चलते चलते एक पब से पास हो रही होती है और तभी वो देखती है कि उसके फादर की जो बाइसाइकिल है ना वो पब के बगल में पड़ी हुई है, मतलब कि वॉल से सपोर्ट होकर रखी हुई है। और फिर वो मनी मन सोचती है कि अच्छा ही हुआ उसके फादर पब में है, क्योंकि जब वो घर पे पहुंचेगी तब उसके फादर उस वक्त वहां पे घर पे नहीं होंगे। और वापस जाते जाते वो एक आर्केड से पास होती है, वो वही आर्केड होता है जहाँ पे वो पहली बार डैनी केसी से मिली थी। और सोफी उस मीटिंग को याद करने लगती है कि वो कैसे डैनी केसी से मिली थी, और फिर वो इमेजिन करने लगती है कि वो कैसे डैनी केसी के पास जाएगी और उससे पूछेगी कि are you Danny Casey, तो डैनी केसी मुड़ेगा और कहेगा यस दैट्स राइट. और फिर वो डैनी केसी से बताएगी कि कैसे वो हर हफ्ते जाकर उसका मैच देखते हैं, उसके पापा भी जाते हैं, उसके बड़े भाई छोटे भाई भी जाते हैं और वो भी जाती है, जिसपे डैनी केसी कहेगा ओ Well now that's very nice मतलब कि ये तो बहुत अच्छी बात है। और फिर मैं उससे कहूँगी कि क्या तुम मुझे ऑटोग्राफ दे सकते हो? उसके बाद सोफी कहती है कि जो डैनी केसी की आईज थी ना, उसके इमेजिनेशन में वो बिल्कुल सोफी के लेवल पे ही थी। मतलब डैनी केसी एक्चुअल में सोफी जितना ही बड़ा था हाइट में। और सोफी ने पहले भी कहा था कि वो इतना टॉल नहीं है, अगर तुम्हें याद हो तो। फिर सोफी इमेजिन करते करते सोचती है कि जो डैनी केसी है ना, उसके नोज़ में पैचेस होंगे। और जब डैनी केसी स्माइल करते हैं, तब वो बहुत ही ज़्यादा साई लगते हैं। और डैनी केसी के टिथ मतलब दांत के बीच में गैप भी दिखने लगते हैं। और उनके जो आईज है ना, वो ग्रीन होते हैं मतलब डैनी केसी के। और जब वो मुझे देख रहा होगा, तब उसकी आईज जो होगी ना, वो साइन करने लगेगी, चमकने लगेगी। और उसकी जो आईज होगी ना, वो थोड़ी जेंटल भी होगी, लेकिन थोड़ी डरी डरी सी भी होगी। और फिर वो इमेजिन करते करते सोचती है कि वो बिल्कुल एक गजल के जैसा दिखता है। गजल एक एनिमल होता है जिसकी बहुत ही सुंदर आईज होती है, बहुत ही खूबसूरत आईज होती है। तुम स्क्रीन पे देख ही पा रहे होगे। फिर सोफी इसी मोमेंट पे अपनी जो फेस है ना, उसे थोड़ी टिल्ट कर लेगी मतलब दूसरी जगह देखने लगेगी ताकि डैनी ज़्यादा शरमाए नहीं और उसे अच्छे से देख पाए। और फिर सोफी एकदम से उसकी तरफ़ देखेगी, वो एकदम ब्रीथलेस दिख रहा होगा। और उसके बाद डैनी केसी बोलेगा कि मेरे पास तो पेन नहीं है। फिर सोफी बोलेगी हाँ मेरे पास भी नहीं है। और फिर वो डैनी केसी से कहती है कि मेरे जो ब्रदर्स है, मेरे जो भाई है, वो ये बात सुन के काफ़ी ज़्यादा उदास होंगे। और यही सब सोफी सोच रही होती है आर्केड के सामने खड़े होकर काफ़ी देर तक। वो ये सोच रही होती है कि डैनी केसी की जो वॉइस होती है ना, वो कितनी सॉफ्ट और मेलोडियस होती है। उसके ग्रीन आइज़ कैसे सिमर कर रही थी। वो ज़्यादा टॉल भी नहीं था, ज़्यादा बोल्ड भी नहीं था। उसके पास एक्स्ट्रॉर्डिनरी स्किल्स थी और वो एक इनोसेंट जीनियस था, द ग्रेट डैनी केसी. और वहीं खड़े खड़े वो लास्ट सैटरडे की पूरी चीज़ को रीइमेजिन करती है। वो सोचती है कि जब लास्ट सैटरडे वो लोग मैच देखने गए थे तो जो दो डिफेंडर्स थे ना, वो कितने ज़्यादा कमज़ोर थे, बहुत ही ज़्यादा स्लो थे और डैनी केसी कैसे एकदम घोष जैसा दोनों के बीच से निकल जाता है और दोनों कुछ नहीं कर पाते हैं। और उस मोमेंट पे जो स्टेडियम में फिफ्टी थाउज़ेंड लोग बैठे होते हैं, वो एकदम से अपने सांस को रोक लेते हैं। जब डैनी केसी एकदम घोस्ट की तरह बॉल को एकदम फास्टली ले जा रहा था दोनों डिफेंडर्स के बीच से गोल की तरफ़, और तभी एक्सप्लोजन होता है मतलब एक साउंड सी आती है जैसे ही डैनी केसी उस बॉल को एक लात मारता है और वो जो बॉल होता है ना, वो एकदम से जाके स्ट्रक करती है गोल में एकदम क्रिस्पिली, और तभी वहाँ पर जो फिफ्टी थाउज़ेंड लोग होते हैं वो सडन इरप्शन करते हैं, मतलब एकदम से चिल्लाने लगते हैं, ताली बजाने लगते हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं और वो गोल होते ही एकदम माहौल बन जाता है। एंड दिस इज़ हाउ तुम्हारे चैप्टर का डी एंड होता है। यार मैंने लिटरली तुम्हारे इंग्लिश बुक में क्या क्या नहीं देखा है, आज वन साइडेड लव भी देख लिया यार। सच में क्लास ट्वेल्थ की इंग्लिश स्टोरीज एकदम कड़क है यार तुम्हारी बुक की। खैर होप सो तुम्हें एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, एंड तुम लोग से मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर ट्वेल्थ के बाद मुझे छोड़ के जा रहे हो तो सेकंड चैनल को फॉलो कर लो।
Hi, my name is Annabelle, and welcome to my tea party. Boo. Cookie?